बहुत प्राक्टर कहते हैं कि जब जब नीचे गिरो तब तब दोगने उत्साह और दड़निश्य से प्रियास करो फेलियर में उत्साह और दड़निश्य पैदा करना आशान नहीं है ऐसा करने के लिए mental strength लगती है लेकिन यही है सपलता की कीमत जो आपको हर बार चुकानी होगी बिल्मा ने पहले उलम्बिक्स में हारने की तत्काल बात पूरे उत्साह से दड़ संकल्प लिया जब आप ऐसा करते हो तब सबकॉंसियस को संदेश जाता है कि गोल के अलावा कोई डाउट और फेलियर अस्तित्त नहीं रखता और जब एक बार यह संदेश बहुंच जाता है तब सबकॉंसियस गोल को सुईकार कर लेता है और गोल सच होकर ही रहता है अगर चोटी बिलमा ने डॉक्टर की बात पर यकीन कर लिया होता तो सैथ कभी चल भी नहीं पाती और अगले पाच सालों में आप बो बन सकते हो जो आप सौश नहीं सकते कभी भी अपने दिमाग में मताने रोगी मैं नहीं कर जबता पाच साल बाद आप खुद सौश कर हासोगे कि अरे वो छोटी सी आदत मुझे परिशान कर रही थी मेंशा याद रखो, आप जितना सौचते हो, उससे कहीं ज़्यादा सासी हो, जितना दिखते हो, उससे कहीं ज़्यादा तागतवर हो, आप जितना जानते हो, उससे कहीं ज़्यादा समझदार हो नमबर टीन discipline आता है पिर उस कमांड वो पालम करने की जो सकती है उसे discipline कहते है अनुसासन आपकी सौच को सच करता है डेविड गॉगिन्स कहते है केवल सौचने का खेल नहीं है हर दिन push करने के लिए हर दिन दर्ध का time schedule करने के लिए कठोर अनुसासन की जरूत चाहिए बिल्मार रॉल्फ के अंदर सारे गुड बेकार हो जाते अगर उनके पास discipline नहीं होता इसलिए हर दिन कठीन काम करो हर दिन schedule बनाओ और हर दिन visualize करो जो आप सौचते हो वो करते हो धीर धीरे आप मजबूत हो जाओगे और आपकी जिन्दगी में discipline बढ़ जाएगा थैंक यू सो मच पॉर वासिं इस वीडियो तब तेके नमस्कार जै हिन जै भारत फ्री में तरहूं आपसे एक नेस्ट वीडियो में अल दा रेस्ट